सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज इनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम है प्रमोद कुमार पांडे। इनका डेट ऑफ बर्थ है दो अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर, शाम को पाँच बज के बत्तीस मिनट। जन्म स्थान है दिल्ली। भगवान, आपके प्रधान प्रश्नों में से एक प्रश्न आपने जो लिखा है, ध्यान से समझिएगा। कई बार होता है, चाहे मैं या आप कोई भी हो, व्यक्ति चाहता है कि वो कुछ बढ़िया सा जल्दी से मिल जाए, या जैसे इनकी कुंडली में इन्होंने पूछा है कि पंडित जी मुझे सरकारी नौकरी अभी तक नहीं मिली है। सौ बात की एक बात, आपकी कुंडली में और योग जो बने हैं उनका आपके जीवन से साम्य कैसा है। तात्पर्य मेरे कहने का है कि आप जिस चीज़ में अपनी ऊर्जा लगा रहे हैं, ज्योतिष जैसे शास्त्र की उपादेयता इसी से सिद्ध हो जाती है कि आप अपनी ऊर्जा जहां लगा रहे हैं, जैसे सामान्यतया कोई भी यज्ञ कर रहे हैं, कोई भी यज्ञ कर रहे हैं, उसमें ज्योतिष शास्त्र आपकी ऐसे मदद करता है कि यज्ञ कब शुरू किया जाए, बीजारोपण कब किया जाए, गर्भाधान में एक श्रेष्ठ संतति प्राप्त करने के लिए कब गर्भाधान किया जाए। तो इस शास्त्र के आधार पे आप बहुत सारे अपने जीवन के प्रश्नों को समुचित प्रकार से समझ सकते हैं और ये आपको सिद्ध करके बता देता है कि आपकी कुंडली में जो आप पराक्रम करने वाले हैं या जो करने जा रहे हैं या जो कर रहे हैं उसकी सफलता कितनी मिलेगी, मतलब कितने प्रतिशत योग बने हैं कि आप उसमें सफल होंगे। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में सबसे पहले आपको बताऊंगा मनुस्मृति की बात। भगवान मनु ने अपने आदि ग्रंथ मनुस्मृति में सनातन वैदिक आर्य हिंदू, क्या कही मैंने? सनातन वैदिक आर्य हिंदू, जो सबके पूर्वज हैं, थे नहीं हैं। तो क्या बात कही? सनातन वैदिक आर्य हिंदू का सर्वमान्य सिद्धांत से युक्त ग्रंथ मनुस्मृति। इसको अलंकृत करने के लिए आप जितने शब्द जोड़ना चाहें जोड़ लीजिए। तो क्या बात हो रही थी कि इस सनातन वैदिक आर्य हिंदू धर्म का एकमात्र मानव संविधान जो प्राणी मात्र पे उसके नियम लागू होते हैं, मानना न मानना आपके वश के बाहर की बात है या मान आपके ऊपर की बात है, उसमें बात कही गई। क्या कही गई? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, तीन वर्ण कितने? चार। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इसमें से शूद्र को हटा लीजिए तो बचे कितने? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य। ये तीनों द्विज कहे जाते हैं और इनका यज्ञोपवीत संस्कार होता है। दोबारा इनका जन्म इसलिए कहा जाता है, द्विज मतलब जो दोबारा जन्मा हो, द्विजन्मा।
तो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य का दोबारा जन्म संस्कार से, वेदोक्त मंत्रों से, समंत्रक मंत्र के द्वारा, मंत्र के अधीन, मंत्र से युक्त होकर के उन्हें दोबारा जन्म दिया जाता है और उन्हें पुराण और वेद शास्त्र आदि पढ़ने का अधिकारी बनाया जाता है। पर इसमें ब्राह्मणों पे यह बात ज्यादा लागू होती है, प्रमुखतया लागू होती है। सबसे पहले ब्राह्मणों को यह बात अधिकार से युक्त करती है कि अगर ब्राह्मण जो है वो अगर संस्कार से युक्त है तभी वो वेद अध्ययन कर सकता है, अन्यथा वो ब्राह्मण भी वेद अध्ययन नहीं कर सकते जो उपयुक्त समय पे संस्कार से युक्त नहीं हुए हैं। अब बात यह है कि अगर संस्कार से युक्त हो गए, ध्यान से समझिए कि बहुत जानकारी की बात है, तो अगर संस्कार से युक्त हो गए तो अब आप इहलोक में उन्नति तो करते ही हैं, इहलोक का सुख तो प्राप्त होता ही है, साथ ही साथ आपको परलोक का सुख भी प्राप्त होता है जो दिखाई नहीं देता। इहलोक का सुख ऐसे प्राप्त हो जाता है क्योंकि आप मंत्र के द्वारा ब्राह्मणों के मुख से अभिषिक्त होने के बाद आप वेदाध्ययन के लायक हो जाते हैं, तो ये इहलोक का सुख है। और परलोक का सुख की योगादि जितने भी आप कृत्य कर रहे हैं उसका संपूर्ण फल आपको परलोक में प्राप्ति होती है। परलोक की प्राप्ति के बाद आप उसका सुख भोगते हैं, वेदाध्ययन का सुख। यहां वेदाध्ययन पढ़ने का मौका मिला, ये इहलोक का सुख है, और उसका संपूर्ण फल मिला वो परलोक का सुख है। अंतर समझ में आ गया। यहां पढ़ना सबके बस के बाहर की बात है। तो ये सुख ही जिसको मिल गया कि ये सुख ही जिसको मिल गया कि मैं संस्कार से युक्त हूं, इस वजह से मैं वेदाध्ययन का उत्तराधिकारी हूं या वेदाध्ययन का अधिकारी हूं, तो ये एक इहलोक का सुख हो गया। इससे बड़ा सुख क्या हो सकता है कि साक्षात नारायण मंत्रों के रूप में जो वेदों में तिष्ठित हैं, आप उनका उच्चारण अपने जिह्वा से करेंगे और फिर उसको जीवन में उतारेंगे। तो ये बात है। पर ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य में ब्राह्मण समंत्रक हो करके, द्विजन्मा हो करके वेदाध्ययन करेगा, बाकी के जो दोनों हैं वो उन्हें सुनेंगे और जीवन में लाएंगे। क्लियर है? अब आइए विषय पे लेके आता हूं। अब ये कुंडली बन गई मीन लग्न की। मीन लग्न के अधिपति होते हैं गुरु। राशि बनी है जन्म कुंडली में चंद्रमा की, यानी कि कर्क राशि। राशि के अधिपति चंद्रमा अपनी ही राशि में बैठ गए। पहले ग्रह स्पष्ट कर देता हूं, उसके बाद फिर पंचांग बता दूंगा। लग्न के अधिपति दशम स्थान में व्यक्ति अपने पैरों पर जल्दी खड़ा होना चाहता है और जितनी वो जल्दबाजी करता है उतना ही उसे विलंब होता है, क्योंकि गुरु जो सर्वोत्कृष्ट इस कुंडली के ग्रह थे वो इस कुंडली में राहु के संपर्क में आ गए। अलग बात है कि राहु इनको मायावी और श्रेष्ठ कर्म करने का नेचर हमेशा देता रहेगा, परंतु गुरु अपने प्रभावों से उन्मुक्त नहीं हो पा रहे, निगेटिविटी से कमजोर हो रहे हैं। चंद्रमा जो है वो पीछे केतु और शनि से दृष्ट और अन्य किसी शुभ ग्रह का उन पे कोई असर नहीं है। इसका अर्थ है कि इस कुंडली का पंचम भाव जो मेहनत करने के बाद परिणाम का होता है, वो शनि से दृष्ट होने के कारण बारहवें भाव के अधिपति के तृतीय में बैठ जाने से पराक्रम ज्यादा करने पे विवश करता है और पंचम भाव पे शत्रु ग्रह को और शत्रु राशि को देखने के कारण देर से परिणाम देता है। आपकी कुंडली में अब यहां रोक करके आपको मैं आपकी कुंडली के पंचांग से मिला देता हूं। किसी भी व्यक्ति की कुंडली में पंचांग बेहद आवश्यक होता है और बहुत महत्वपूर्ण होता है। ये बात हमेशा ही समझने वाली है कि आपकी कुंडली में तिथि, योग, करण, नक्षत्र और दिन कौन-कौन से हैं। जैसे इनकी कुंडली में इनका जन्म भाद्रपद माह में हुआ है, व्यक्ति देखने में सुंदर होता है, दक्षिणायन में जन्मे हैं, इस वजह से सरकारी नौकरी में दिक्कत होगी और पिता का स्वास्थ्य, पिता के साथ संबंध और पिता का कारोबार और पिता का घर प्रभावित होता है। आत्मविश्वास भी शरद ऋतु में ये व्यक्ति को आलसी बनाता है। सोमवार को जन्मे हैं, इस वजह से झगड़ालू नहीं है, मितभाषी हैं और सबको आदर देना जानते हैं। इसके अतिरिक्त कृष्ण पक्ष के एकादशी के चंद्रमा इस कुंडली के लिए पापक होते हैं। इसके कारण व्यक्ति की कुंडली में जब कभी भी वो आगे बढ़ना चाहे तो उसको दिक्कत होगी और कृष्ण पक्ष के एकादशी के चंद्रमा चूंकि पापक हो जाते हैं, इस वजह से उसे परेशानी होगी नौकरी मिलने में, धन आगमन में, धन के निर्गमन में, रेगुलर इनकम में और मानसिक व्यथा, रोग प्रतिरोधक क्षमता, माताजी का स्वास्थ्य और अपना मन, ये सब दूर जाकर के बैठ जाते हैं और फिर आपकी लड़ाई खुद से ही शुरू होती है। ये कई बार आपको द्वंद्व में फंसा देता है, गलत निर्णय लेने वाला बना देता है और चीजों को सिस्टमेटिक ढंग से समझने में दिक्कत करता है। सिद्ध योग में जन्मे हैं, ऐसा नहीं है कि आपके परिणाम आपके पक्ष में नहीं मिले होंगे, बिल्कुल मिला है, पर वो बलवान नहीं था। ब्राह्मण वर्ण और राक्षस गण के हैं, इस वजह से कैपेसिटी आपकी अच्छी है, भविष्य को समझने और देखने की क्षमता आपकी कुंडली में ज़्यादा अच्छी बनी है। ब्राह्मण वर्ण के होने के कारण व्यक्ति सात्विक और राजसिक और तामसिक तीनों में से राजसिक और सात्विक तो नहीं, पर तामसिक जरूर है। ब्राह्मण वर्ण के हैं तो इस वजह से मैं ये बात कह सकता हूं कि व्यक्ति के पास नेचर में अच्छाई है और वो कम से कम शास्त्र को समझने की चेष्टा करता है, शास्त्र को समझता है और ज्ञानी भी है। ये बात मैंने पंचांग में इतनी बताई। पंचांग में सबसे बड़ी कमजोरी और इस कुंडली में सबसे बड़ी कमजोरी चंद्रमा पे शनि की दृष्टि, उसके अतिरिक्त गुरु राहु के संपर्क में, और उससे भी महत्वपूर्ण बात कि कुंडली में कमजोरी और नौकरी अभी तक नहीं मिली। आप खुद को देख लीजिए, आप उन्नीस सौ बहत्तर के हैं, मतलब है कि अब नौकरी के योग बहुत कमजोर और बहुत ही ना के बराबर। मैं इस कुंडली को जब मैं इनकी कुंडली देख रहा था तो इन्होंने इनका प्रश्न जो इन्होंने मुझे भेजा था तो निखिल जी बता रहे थे कि इनको नौकरी चाहिए। मैंने कहा कि अभी तक इनकी नौकरी नहीं लगी होगी, क्योंकि लगेगी भी नहीं। मैंने ऐसा बोल दिया, लगेगी भी नहीं। तो कहा क्यों? मैंने कहा कि देख के देखिए कि इनकी कुंडली में चंद्रमा खराब है। भगवान आपकी कुंडली में चंद्रमा अपनी राशि का बैठा तो है, पर उसके पास बल नहीं है, न तो गुरु का, न तो शुक्र का, और न तो इस भाव पे किसी भी अच्छे ग्रह की दृष्टि है। इस कारण से कई बार दाम्पत्य में भी खट्टे मीठे संबंध बनते हैं। पत्नी का स्वास्थ्य तो ठीक रहता है, पर वो जैसा सुख चाहती हैं वैसा सुख नहीं मिलता। ये इतनी सी बात है। इस कुंडली में दशमांश को देखिए। दशमांश कुंडली में दशम स्थान में ही नीच के शुक्र बैठे हैं राहु के संग। ये व्यय बढ़ा देते हैं और यहाँ पे केतु के बैठने के कारण मानसिक व्यथा बनी रहती है। तृतीय भाव में गुरु बहुत अच्छे नहीं बैठे हैं, लेकिन एक बात है कि आपने पराक्रम बहुत अच्छा किया होगा, क्योंकि पराक्रमेश उच्च के सूर्य के संग बैठे हैं, तो दो पापग्रह या क्रूर ग्रह की दृष्टि यहाँ पे बहुत अच्छी नहीं है। एक तो शनि की नीच दृष्टि यहाँ पड़ गई, ये कमजोरी, और सूर्य जो है वो पहले ही नीच के होकर के बैठ गए, यानी कि ये भाव बहुत ज्यादा सोफिस्टिकेशन में नहीं जा रहा है। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में मंगल नीच का है, जो कौन है? पंचमेश नीच के हो गए। और जन्म कुंडली में लग्नेश कहाँ? तृतीय भाव में, मतलब अब कट्टरता से मेहनत करनी पड़ेगी। इस कुंडली में नौकरी के योग बड़े कमजोर हैं, क्षमा करें पर यह बात मैं कह रहा हूं। और इसमें आपकी प्रमुखतया बात बता दूं तो चंद्रमा के कमजोर होने के कारण यह कुंडली नौकरी प्राप्त नहीं कर पाई। उसके अतिरिक्त दशम भाव के अधिपति जो बनते हैं वो गुरु बनते हैं, उनका संबंध कहीं से भी शनि से नहीं बन रहा है। जन्म कुंडली में चौथे भाव के अधिपति बुध जन्म कुंडली में स्वग्रही हैं या उच्च के हैं, पर शुक्र जो है वो जन्म कुंडली में, हालाँकि बुध और सूर्य एक साथ बैठे हैं यहाँ, जो कई बार नौकरी के योग जागृत करते हैं, लेकिन ये बात यहाँ पे भी समझने वाली है कि इस कुंडली में बुध की जो डिग्री बनी है वो 22 डिग्री के और सूर्य जो है वो 15 डिग्री के, मंगल जो है वो 7 डिग्री के। सूर्य ने मंगल और बुध को अस्त करके आपके अंदर छिपे हुए तमाम जो अच्छे क्वालिटी वाले गुण थे उन सबको दमित कर दिया है या कमजोर कर दिया है, उन्हें कष्ट में रख दिया है। इस वजह से भी कई बार व्यक्ति की ऊर्जा उतने परिणाम से युक्त नहीं हो पाती है जितनी होनी चाहिए। पराक्रम भाव के अधिपति जो बने हैं वो शुक्र कहाँ बैठे? नीचाभिलाषी, यानी कि ये कुंडली इस वजह से भी मेहनत कर रही है क्योंकि तृतीय भाव के अधिपति कमजोर हैं और तृतीय भाव का कारक मंगल अस्त है। द्वितीय भाव के अधिपति मंगल जन्म कुंडली में अस्त हैं। तृतीय के कारक मंगल अस्त और द्वितीय के अधिपति मंगल अस्त। पंचम के अधिपति जन्म कुंडली में चंद्रमा जन्म कुंडली में शनि से दृष्ट, और वो भी बारहवें भाव के अधिपति से दृष्ट हैं। तो बारहवें भाव का अधिपति जहाँ बैठेगा उसको कष्ट देगा। तो बारहवें भाव के अधिपति कहाँ बैठे? पराक्रम में। समझने वाली बात है कि अगर पराक्रम भाव ही अच्छा नहीं बनेगा तो आपकी मेहनत का फल कैसे मिलेगा?
है कि नहीं बात? तो इसी कारण से इस कुंडली में पराक्रम भाव, इस कुंडली का दूसरा भाव, इस कुंडली का पंचम भाव और साथ ही साथ इस कुंडली का सप्तम भाव कमजोर हो रहे हैं, क्योंकि वहां दो ग्रह कमजोर होकर बैठे हैं। सूर्य नीचाभिलाषी, गुरु राहु के संपर्क में और शुक्र नीचाभिलाषी। चंद्रमा पे शनि की दृष्टि पड़ गई, शनि की दृष्टि बारहवें भाव पे, शनि की दृष्टि भाग्य भाव पे, ये खराब, और शनि की दृष्टि तीसरी जन्म कुंडली में चंद्रमा पे, तो शनि की दृष्टि कहीं अच्छी पड़ी नहीं। उन्होंने सबसे पहले आपके भाग्य को कमजोर किया, नष्ट किया, अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के आपको सफलता देने की कोशिश में है। अब बाहर जाइए, दूर जाइए। लग्न पे मंगल की दृष्टि है, लग्न पे बुध की दृष्टि है और लग्न पे सूर्य की दृष्टि है। जरा विचार करके देखिए, आपकी कुंडली में लग्नेश पहले ही राहु केतु के संपर्क में है और लग्न पे तीन तीन पापक ग्रहों का प्रभाव हो जाएगा। कारण है क्योंकि दो शुभ ग्रह के संग बैठ करके बुध भी शुभ ग्रह और दो पापक ग्रह के संग बैठ करके बुध भी पापक ग्रह, जिसमें से आपकी क्रिएटिविटी और आपके क्रिएशन को मंगल को और बुध को दोष लग गया था अस्त होने के कारण, वह आपकी कुंडली के द्वितीय भाव से भी परिणाम देखा जाता है और पंचम भाव से भी परिणाम देखा जाता है। इन भावों पे कमजोरी बन रही, राहु की दृष्टि पड़ गई, गुरु की दृष्टि थी पर इस भाव के अधिपति कमजोर थे। इस कुंडली में शिक्षकीय योग बने हैं, आप पढ़ाना चाहें तो बिल्कुल पढ़ा लीजिए, अब इंतजार नौकरी का मत करिए। इस कुंडली में नौकरी के योग बड़े कमजोर हैं, खास करके अभी जो दशा चल रही है इसमें तो एजुकेशन से जुड़ करके ही काम करना चाहिए। ज्ञान का प्रसार करिए, एजुकेशन से जोड़िए अपने आप को, या फिर आप चाहें तो आपके पिताजी जो काम करते आए हैं कई बार आपको वो काम भी सूट करेगा। इनकी कुंडली में लग्न के बाद अगर आप देखें तो लग्नेश का केंद्र में बैठना, दो दो तीन तीन पापक ग्रहों का लग्न को देखना, बुध यहाँ पापक हो जाएंगे। शुक्र जन्म कुंडली में बारहवें भाव पे और शनि की दृष्टि बारहवें भाव पे। इस आधार पे आप जब देखें तो बारहवें भाव को कौन देख रहा है? अष्टम भाव का अधिपति। और अष्टम भाव में छठवें भाव में कौन बैठा? छठवें भाव में बैठे अष्टम भाव के अधिपति। इसका अर्थ है कि कम से कम ये बहुत अच्छी बात एक रहेगी व्यक्ति के आ, विचारों में, वो परीक्षा को लेकर के और प्रतियोगिता को लेकर के बहुत ही ज़्यादा अनुभवी है और उसे बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान भी है। पर वो अनुभव चूंकि अष्टमेश बहुत ही परेशान दिख रहे हैं, कारण है क्योंकि इन पे राहु की भी दृष्टि पड़ गई और किसी शुभ ग्रह से कोई प्रभाव भी नहीं है। पीछे चंद्रमा, आगे बुध, जिसमें से चंद्रमा पहले ही पापग्रह हो रहे हैं। नैसर्गिक रूप से शुभग्रह होने के बावजूद कृष्ण पक्ष के अमावस्या तिथि के होने के कारण इस कुंडली में चंद्रमा पापग्रह बनेंगे, जो कम से कम किसी भी तरीके से किसी शुभ ग्रह से दृष्ट नहीं होने के कारण परेशानी के कारण बनेंगे।
व्यक्ति की कुंडली में अष्टम भाव के अधिपति गनीमत है कि छठवें भाव में बैठ करके विपरीत राजयोग बना रहे हैं। वैसे अगर आप देखेंगे तो इनकी कुंडली में यही शुक्र नवांश कुंडली में मेष राशि में, मेष राशि में बैठ करके पीछे मंगल और आगे सूर्य से प्रभावित हो रहे हैं। यहाँ पे भी वो दशम भाव के अधिपति होकर के राहु से दृष्ट हो रहे हैं, जिसके कारण व्यक्ति में कार्य क्षेत्र को लेकर के बहुत ज्यादा साहस रहता है। दम तक, अंतिम समय तक बिल्कुल ही जबरदस्त तरीके से चीजों को पकड़ करके रगड़ना चाहता है और उसके बाद वो आ, तपना चाहता है कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं है, मुझे वक्त पे मिले ना मिले, विलंब से ही मिले, पर मैं अपनी कोशिश छोड़ूँगा नहीं। ये भाव एक परीक्षा को लेकर के शुक्र के ऊपर राहु की दृष्टि और हर जगह यहाँ भी शुक्र के ऊपर राहु की दृष्टि, गुरु के साथ राहु के बैठने के कारण आ रहा है। अगर वो सकारात्मक है अभी भी तो इस कारण से है क्योंकि राहु दशम स्थान में दशमेश के संग बैठे हैं। मैंने इस पे कार्यक्रम में बात कही थी कि अगर दशमांश कुंडली में या लग्न कुंडली में भी किसी भी भाव के अधिपति के संग अगर राहु बैठ जाते हैं तो वो योग कारक के संग बैठेंगे तो योग कारक होंगे, और अगर लग्नेश के संग बैठेंगे तो मजबूती देंगे। वो दशम स्थान के अधिपति के संग बैठे हैं और कम से कम परेशानी से व्यक्ति को निकालने में मदद भी करेंगे। पर चूँकि गुरु के प्रभावों में कमजोरी आएगी और वहाँ गुरु सात डिग्री के और राहु उनतीस डिग्री के हैं, अवस्थागत गुरु उसको डील करने की कोशिश करेंगे, पर फिर भी वो थोड़े से किंचित मात्र परेशानी के कारण भी बनेंगे। हालाँकि मंगल जो है वो इस कुंडली में गुरु को देख रहे हैं और दशम भाव पे अन्य किसी शुभ ग्रह की कोई दृष्टि नहीं है। भाग्य भाव के अधिपति पहले ही लग्न को देख रहे हैं, पचास प्रतिशत से भी कम नौकरी के योग बन रहे हैं। इस कुंडली में शिक्षकीय योग है, इस कुंडली में बैठ करके काम करने का योग है, इस कुंडली में उच्च शिक्षा से संबंधित क्षेत्रों का योग बना हुआ है। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में अपने अनुभवों को किसी दूसरे तक पहुँचा करके उससे धन कमाने का योग बना हुआ है। ये बात है। बाकी इस कुंडली में अभी चंद्रमा की दशा चल रही है, अभी नौकरी के योग बड़े कमजोर मुझे दिख रहे हैं और कम से कम आपको आगे की सुध लेकर के जरूर ही कुछ और कर लेना चाहिए। दशमांशा कुंडली में लग्नेश तृतीय भाव में बैठे हैं, ये ठीक नहीं होता। यहाँ भी लग्न के अधिपति सूर्य जो बैठे हैं वो दशम स्थान में बैठे हैं और शनि द्वितीय भाव में बैठे हैं, ये कमजोरी के कारण बनेंगे। गुरु राहु और केतु के संपर्क में यहाँ भी हो रहे हैं। यहाँ चंद्रमा से गुरु छठवें भाव में जा रहे हैं। इस कारण से व्यक्ति के जीवन में समरसता और ऑप्टिमिस्टिक प्रवृत्ति होने के बावजूद आशावादी है वो परिणाम को लेकर के, पर फिर भी वो भाग्य का सुख और वो जो नरोत्तम बना देता है व्यक्ति को, उसकी कमजोरी है। इस कुंडली में सूर्य जन्म कुंडली में पंद्रह डिग्री के युवावस्था के हस्त नक्षत्र में चंद्रमा स्वग्रही पर पापग्रह होकर के बैठे हैं, इस वजह से सूर्य के पास आत्मरक्षा का भाव रहेगा और कम से कम वो व्यक्ति को ऊर्जावान बनाएँगे। चंद्रमा जिस नक्षत्र में बैठे हैं उसके आधार पर व्यक्ति का काम रोक रहे हैं। मंगल जिस नक्षत्र में बैठे हैं उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के, इसका अर्थ होगा कि वो व्यक्ति को एनर्जेटिक बनाने के साथ साथ कई बार गलत निर्णय लेने वाला और जिस दिशा में जाने की स्थिति होनी चाहिए कई बार वो उस दिशा में ना जाकर के उल्टे दिशा में भी बढ़ा है। मंगल इस कुंडली में अस्त है, इस वजह से उन्होंने अपना परिणाम कमजोर किया है। भाग्य भाव का अधिपति होकर के अस्त हुआ है ग्रह, इस वजह से भाग्येश कमजोर होंगे, क्योंकि भाग्य के कारक पहले ही राहु के संपर्क में आकर के अपने प्रभावों को कमजोर कर रहे हैं। मंगल के बाद बुध जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पर उसके पास क्रिएटिविटी है, वो कैलीग्राफी जानता है, उसकी अक्षर और लिखावट बड़ी सुंदर है, उसके पास गणना करने की शक्ति बड़ी अच्छी है, वो अद्भुत कलाओं का मालिक है, वो ज्ञानी है, वो समझदार है, वो इंसान सभी चीज़ों में अपने भावों को सही तरीके से इनपुट रखना चाहता है और करना जानता है। पर इन सबके अतिरिक्त भी शनि, मंगल का अस्त, शनि का तीसरे भाव में बैठना, चंद्रमा के ऊपर शनि की दृष्टि, दशमांश कुंडली में लग्नेश का तृतीय में जाना, शुक्र का नीच होकर के राहु से दृष्ट होना, ये सारी बातें जो कुंडली में बनी है वो जातक को परेशानी के लिए परेशानी में डाल रही हैं। इसके अतिरिक्त गुरु मूल नक्षत्र के बैठे हैं, सात डिग्री की अवस्था में अभी वो बढ़ ही रहे हैं, पर राहु के संपर्क में, हालाँकि उन्होंने राहु को बहुत ज्यादा टैकल किया है और शुभ परिणाम देने के लिए जो परीक्षा के मामले में, अपने करियर के मामले में ये जो कहीं भी थोड़ी बहुत सफलता मिली है वो उसी गुरु और राहु के संग मिली है। गुरु से चंद्रमा का संबंध ठीक नहीं है ना, इस वजह से भाव कमजोर हो जाता है। शुक्र जिस जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पे मैं एक बात और बता दूँ, उनके पास अनुभव है, धर्मशास्त्र है, ज्ञान है, पक्ष का बल मजबूत नहीं होता। अगर चंद्रमा के पास पक्ष का बल होता तो कम से कम शुक्र भी अच्छे परिणाम दे सकते थे। शुक्र यहाँ जन्म कुंडली में व्यक्ति को दैनंदिन क्रियाओं में, गतिविधियों में लिप्त रखने वाले और मजबूती से उसकी पाठ पढ़ाने वाले सिद्ध हो रहे हैं। नवांश कुंडली में भी शुक्र बहुत अच्छे तो नहीं ही बैठ रहे हैं, यहाँ पे भी दशम भाव में सूर्य बैठे हैं। पर एक बात है कि व्यक्ति लक्ष्मी संपन्न योग लेकर के पैदा हुआ है। एकमात्र ग्रह चंद्रमा के कमजोर होने के कारण जातक की कुंडली कमजोर हो रही है। क्लियर है? ये शुक्र थे। शनि आपकी कुंडली में, कोशिश करिए कि कई बार वन विभाग से संबंधित भूगर्भ जो क्षेत्र होते हैं भूमि के अंदर, उससे संबंधित व्यक्ति को ज्ञान बांटकर के धन कमाने की कोशिश करनी चाहिए। इस कुंडली के लिए उत्तर पूर्व दिशा बहुत अच्छी है। इस कुंडली के लिए वृश्चिक राशि और कर्क राशि बहुत अच्छी है। इस कुंडली के लिए तीन संख्या बहुत अच्छी है। इस कुंडली के लिए शुक्रवार का दिन बहुत अच्छा है। इस कुंडली के लिए पुनर्वसु, मृगशिरा, हस्त, उत्तराषाढ़ा, उत्तरा भाद्रपद और उत्तरा फाल्गुनी के अतिरिक्त रेवती, रोहिणी और मृगशिरा मैंने कहा, ये नक्षत्र किसी भी काम को करने के लिए बड़े उत्तम और अच्छे रहेंगे। इसके साथ साथ नवांश कुंडली में जो दाम्पत्य का भाव बन रहा है, यहाँ के अधिपति द्वितीय भाव में है।
अलग बात है कि वो मित्र की राशि में है, पर यहाँ के अधिपति लग्न में बैठ करके द्वितीय भाव को, द्वितीय भाव के अधिपति सब पत्नी के साथ जुड़ करके अगर कोई कारोबार स्थापित किया जाए तो निसंदेह सफलता मिल जाएगी। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में बारहवें भाव के अधिपति चंद्रमा राहु के संग और गुरु से दृष्ट हैं। हालांकि इस कुंडली के लिए पंचमेश से दृष्ट होना चंद्रमा के लिए अच्छी बात होगी, व्यक्ति किसी भी पचड़े में नहीं फंसता है। कई बार तो उसके परिणाम बेवजह के विलंब के कारण भी रुके हैं, वो हो सकता है कि सरकार के द्वारा हुआ हो, ये बात इतनी है। परिणाम के आधार पे आपकी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा में से सूर्य के पास बल ज्यादा है। मंगल और बुध दोनों कमजोर क्योंकि अस्त हैं। हालांकि अस्त ग्रह अपने कारक क्षेत्रों का परिणाम देते रहते हैं। इसका अर्थ होगा कि आपके पास क्रिएटिविटी रहेगी और एनर्जेटिक फील हमेशा करेंगे। मंगल और बुध में से आपकी कुंडली में मंगल को बल देने के लिए कम से कम अगर हो सके तो हनुमान चालीसा का पाठ, सुंदरकांड का पाठ, मंदिर का दर्शन, अपने घर की स्वयं से सफाई, कुल देवता की पूजा, कुल देवी की पूजा और शिव जी को सफेद पुष्प की माला। इसके अतिरिक्त बजरंगबली को लाल पुष्प की माला मंगलवार या शनिवार को अर्पित करें। पीपल के वृक्ष की परिक्रमा शनिवार को अवश्य करें। ये मंगल और बुध थे। गुरु और शुक्र और शनि में से आपकी कुंडली में गुरु के पास बल थोड़ा ज्यादा हो रहा है, इसके पास इसके कारण कई बार आपके पास आध्यात्मिकता का बल, चिंतन का बल, अनुभव का बल और ज्ञान का बल है, पर वो कई बार बिल्कुल भी सामने दिखता नहीं है। और वो इसलिए नहीं दिखता है क्योंकि शनि तृतीय भाव में बैठे हैं, जहां से वो बारहवें भाव को देख करके आपके मन को अतृप्त करना चाहते हैं। इस भाव में केतु माता को रोगी, इस भाव पे गुरु की शत्रु दृष्टि, इस भाव के अधिपति सुख है, माता के भाव में है सुख, पर ऐसा नहीं है, वो कंफ्यूज करके आ रहा है, संपूर्णतया मेंटल अनएस्टेब्लिशमेंट का कारण भी बन रहा है। राहु और केतु आपकी कुंडली में दशाओं में कमजोर रहेंगे, इस वजह से मंगल के बाद जो राहु की दशा आएगी उसमें अत्यधिक सावधानी की आवश्यकता होगी। उस समय लाजवर्त धारण कर लीजिएगा। होरा कुंडली के आधार पर आपकी कुंडली में राहु और मंगल में जो स्थिति दिख रही है उसमें राहु की दशा डिप्रेसिव हो सकती है, कंफ्यूजिंग हो सकती है, नुकसानदायक हो सकती है, माता-पिता को कष्ट देने वाली हो सकती है। अगर नौकरी किसी भी तरीके से लग भी जाए तो वहां भी प्रतियोगिता देखने को मिल जाती है। मानसिक अस्थिरता का दौर चलता है, माता-पिता को दुख होता है और कई बार कुटुंबजन और समाज से कलुषित भावों के कारण व्यक्ति उनसे प्रताड़ित होता रहता है। ये सारी चीजें आपकी कुंडली में। हालांकि इन सब के अतिरिक्त राहु के आरंभ के दो चरण, मतलब जो 18 साल की, 19 साल की, 20 साल की जितनी भी दशा हो उसे कोई मतलब नहीं है। आरंभ के जो चरण होंगे, आरंभ के 6 साल और फिर उसके बाद 6 साल, ये जो दशा रहेगी वो कम से कम आपको कुछ दिखा करके जाएगी। हालांकि फिर भी उसमें शंका है कि वो अपना संपूर्ण नहीं देगा। हाँ, पर मंगल आपकी कुंडली में सामान्यतया मेहनत करवा करके थोड़ी बहुत शांति से कुछ बहुत परिणाम दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त राहु और मंगल के कारण और केतु के बाद आपकी कुंडली में जितने ग्रह बने हैं, सूर्य, चंद्रमा, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, ये सब मेहनत करवा करके ही धन देंगे। ये कुंडली कार्मिक कुंडली है, भाग्यशाली नहीं है। भाग्य भाव के अधिपति जन्म कुंडली में मंगल अस्त हो रहे हैं और भाग्य के कारक पहले ही राहु गुरु के संपर्क में आ रहे हैं, इस कारण से ये परेशानी बन रही है। क्लियर है? इस कुंडली में संतान का सुख निश्चित रूप से ठीक है, पर थोड़ी बहुत वैचारिक मतभेद और थोड़े बहुत स्वास्थ्य में कमजोरी ऐसा भी दिख रहा है। अपने आप को समझिए, अपनी ऊर्जा को पहचानिए, अपने आप को ज्ञान से युक्त रखिए और किसी बहुत बड़े संस्थान के अधिपति से अपना संपर्क बनाइए। कोई नेता हो, कोई ऐसा पुरुष जो आपके उस क्षेत्र का बड़ा ही अच्छा व्यक्ति हो, पद वाला हो, उस काम को उसके साथ जुड़ करके करने से बहुत सफलता मिल सकती है। अभी तो चंद्रमा की दशा है जो आपको परेशान करेगी। हालांकि आपकी कुंडली में एक बहुत अच्छी दशा मैं इस कुंडली में देख रहा हूं 2024 के बाद 2026 के पांचवें महीने से 2026 के दिसंबर तक जो भी काम मिले उसे चुपचाप कर लीजिएगा। उसके बाद अगर कुछ भी और अच्छा करना होगा तो आपकी कुंडली में मंगल की दशा थोड़ी बहुत अच्छे परिणाम दे सकती है, पर एक वर्ष बाद आपको कुछ और भी अतिरिक्त लाभ मिलेगा, जिसमें कई बार आपको आ, नौकरी आदि में, कई बार आपके कार्य क्षेत्र में, कई बार आपके साहस में, कई बार आपके धन आगमन के मामले बढ़ेंगे और अच्छा होगा। ये आपकी कुंडली है। इस कुंडली में धन भाव लग्न के अधिपति का दशम में बैठना ठीक होता है। धन भाव के अधिपति का ये व्यापार अपना दिखा रहे, खुद का काम शुरू करिए। तीसरे भाव के अधिपति का ये मेहनत खूब बढ़वा रहे हैं। चतुर्थ भाव के अधिपति का माता का सुख पर अस्त होने से माता का रुग्ण होना, और पंचम भाव पे चंद्रमा पर शनि से दृष्ट पंचमेश पंचम में, इस वजह से ज्ञान का पक्ष है, संतति का सुख है। छठे भाव के अधिपति का लग्न को देखना और छठवें भाव पे राहु शुक्र का प्रभाव स्वास्थ्य के कारण व्यक्ति के जीवन में, और कई बार उसके कारण पॉलिटिक्स हो जाने के कारण, कई बार कार्य क्षेत्र में विलंब होने के कारण व्यक्ति का व्यय बढ़ता है और धन खर्च होता रहता है। सातवां भाव, तीन ग्रह बैठे हैं, आप बुध से भी संबंधित कोई भी कारोबार आप कर सकते हैं, मतलब वाणी से संबंधित और कहीं किसी अकाउंटेंट से संबंधित, बैंकिंग, फिनेंस और आ, ऐसे कोई मैनेजमेंट वगैरह का भी कोई अगर काम बनता हो तो आप कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप कोई भी कारोबार अपना शुरू करिए। आठवां भाव विपरीत राजयोग में, ये धंसेगा, गड़ेगा, तब जाकर के परिणाम देगा, ये बात है। पर पत्नी के कारण कई बार विपरीत स्थिति न बने, इसका ख्याल रखना चाहिए। और कई बार रिसर्च और आपका बहुत ज़्यादा ये सोच करके नहीं मेरी नौकरी लगेगी, ये सोच करके कई बार व्यक्ति अपना वक्त नुकसान किया है। हर बार परीक्षा ये आए तो इसके बाद वाले में हो जाए, इसके वाले में हो जाए, ऐसा सोच सोच करके उसका वक्त निकल जाता है। नवम भाव जन्म कुंडली में ठीक है, ये योग बढ़िया बना है। आपकी पत्नी आपसे ज़्यादा साहसी है। आठवें भाव के बाद नवम भाव ठीक बना, सामान्यतया एकादशवां मेहनत करवा रहा है, बारहवें भाव के अधिपति बारहवें में आपका व्यय अपने आप को संतुलित कर रहा है। हालांकि आप फिर भी आपकी कुंडली में मोक्ष योग लगा है। इस कुंडली में शनि ने चंद्रमा को प्रभावित किया है, गुरु राहु से प्रभावित हो रहे हैं, सूर्य से मंगल और बुध प्रभावित हो रहे हैं। ये सारी स्थितियां जन्म कुंडली को कमजोर करने के लिए काफी हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। ये जितने भी काम मैंने कहे हैं, सूर्य को अर्घ, सप्तश्लोकी दुर्गा का पाठ, हनुमान चालीसा का पाठ, सुंदरकांड का पाठ, मंदिर का दर्शन और अपने आप को और भी घिसने की आवश्यकता। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।